LLB जो तीन साल वाले हैं वो एडमिशन शुरू हो चुके हैं और आप में से बहुत से बच्चे उस form को लेके परेशान हैं। हमने भी कुछ form भरने की कोशिश करी, लेकिन कुछ problems थी जिनके, जिनका सामना हमें भी करना पड़ा। वही सब चीज़ इसमें discuss करेंगे, क्योंकि आप लोग सोच रहे हो कि आपके साथ वो दिक्कत हो रही है, लेकिन वो दिक्कत अप्रोक्स सभी के साथ हो रही है। सबसे पहली चीज़, इस form में जब आप form भरोगे, हमने स्पेशली आज LLB के ही form भरने की कोशिश करी है। हमने सुबह जब form भर रहे थे तो सबसे पहले फेस करी थी इसमें ओटीपी की दिक्कत। जब पासवर्ड वगैरह वो आता है जो स्टार्टिंग में आता है, तो वो आने में बहुत टाइम हुआ। उसी के दौरान हमने ग्रुप में मैसेज किया कि अगर किसी का LLB का कोई रजिस्ट्रेशन है तो हमें पर्सनली सेंड करे, ठीक है। तो उस टाइम पे लेकिन हम फिर और किसी काम में लग गए, तो पंद्रह से बीस मिनट के अंदर अंदर वो हमने रिसेंड करके ओटीपी मंगा लिया जिस भाई का हम कर रहे थे। उस भाई का हम form भरना स्टार्ट किया। form भरने में दिक्कत आई, मतलब रजिस्ट्रेशन क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं आई। लेकिन जहाँ पे टेंथ की डिटेल डालते हैं, टेंथ उस भाई ने की थी 2016 में और बारहवीं करी थी उसने 2018 में। ज़्यादातर बच्चों का यही सवाल होगा कि उसमें 2018 आ ही नहीं रहा। जो जो लिस्ट है, ड्रॉप डाउन मेन्यू है, उसमें ईयर्स आते हैं 2012, सॉरी जो बारहवीं क्लास है वो 2017 पे लिस्ट ख़त्म है। 2018 आना चाहिए था, क्योंकि 18 में है, 16 में दसवीं करी तो 18 में होगी ना फिर बारहवीं, तो वहाँ पे गड़बड़ हो रही है। तो ये भाई जो लिस्ट है ये अपडेट कर दी जाएगी। हमने इस वीडियो को बनाने से पहले कॉलेज में एक बात करी है, तो कॉलेज में बोल रहे हैं कि भाई उन्होंने पूछ रखा है यूनिवर्सिटी से कि क्यों हो रहा है। हो सकता है, देखो वहाँ से कोई रीज़न का पता नहीं चला, लेकिन बहुत से बच्चों को ये problem फेस करनी पड़ रही है। आप उसमें अकेले नहीं हो, तो वेबसाइट अपडेट हो जाएगी। हो सकता है कि पिछली जो वेबसाइट थी पिछले साल की, वो उन्होंने डाल दी है, जिसकी वजह से उसमें इस तरीके से आ रहा है। ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। क्लियर अभी कुछ नहीं पता इसका, क्योंकि यूनिवर्सिटी से उन्होंने मेल वगैरह से पूछा है, क्योंकि कॉलेज वालों को यूनिवर्सिटी जल्दी से रिप्लाई कर देती है। इसका जेन्युइन कारण अगर कल पता चला या फिर एक डेट डेट पता चली कि कितनी तारीख तक ये सही हो जाएगी, वो हम आपके साथ discuss कल कर लेंगे फिर। लेकिन एक तो दिक्कत हो गई आपकी बारहवीं क्लास की, बारहवीं क्लास 2017 तक है। अगर आप form, हम किसी का बच्चे का form भर रहे हैं और उसने बारहवीं अठारह में या उन्नीस में करी है, तो उसका नहीं हो पाएगा, ठीक है। सत्रह तक की हो रही है जो भी सत्रह तक हैं, और जल्दी ही सही हो जाएगा ऐसी उम्मीद है। दूसरी चीज़, जब मान के चलो हमने ऐसा भी भरा है कि जिस भाई ने पंद्रह में और सत्रह में करी है, पंद्रह में पंद्रह में करी है दसवीं और सत्रह में करी है बारहवीं, तो उसका form आगे बढ़ गया, कोई दिक्कत नहीं आई। तो वहाँ पे आगे चलने के बाद उसमें एक तो जहाँ पे दिक्कत आई है, जो कॉलेज छांटते हैं, कॉलेज छांटने में एस एफ सी लिख रहा है, मतलब सेल्फ फाइनेंस कॉलेजेस वगैरह दे रखे हैं। अगर आप सरकारी कॉलेज छांटना चाहते हो तो नहीं छांट सकते अभी आप, ठीक है। तो सरकारी कॉलेज के लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि सरकारी कॉलेज अभी उस लिस्ट में है ही नहीं, ठीक है। तो ये दो दिक्कत थी जिसमें हमें दिक्कत हुई है इन चीज़ों को देखते हुए। सबसे पहले चीज़, अगर मार्कशीट आ रही है हमारे पास सत्रह से पहले की तो भरने की कोशिश कर रहे हैं form को, नहीं तो अट्ठारह वालों को थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। इसके बारे में जो भी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन होगी आप तक पहुंचा देंगे और जैसे ही इन्फॉर्मेशन मिलेगी हमें वो सब आपको बता देंगे। जैसे कि हरियाणा मेल कैंडिडेट वाले एडमिट कार्ड आ गए हैं, हमने सीधा कम्युनिटी सेक्शन में डाल दिए हैं। हालांकि वीडियो भी आपको बना के बता देंगे क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो कम्युनिटी सेक्शन वगैरह में जाते हैं या फिर Telegram Group जिन्होंने ज्वाइन कर रखा है, तो वीडियो के माध्यम से भी उसके बारे में बता देंगे। इसके बारे में भी हम वीडियो के माध्यम से भी बताएंगे, लेकिन सबसे पहले जैसे ही हमें कॉलेज से कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले हम कम्युनिटी सेक्शन में ही डालेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में LLB के लिए यही इन्फॉर्मेशन थी। इसके रिगार्डिंग अगर आपको पता चलता है, आप इस वीडियो को देख रहे हो और आपको पता चलता है कि भाई ये चीज़ सोल्व हो गई है, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, जिससे कि बाकी बच्चों की हेल्प हो, हो जाए, ठीक है ना। तो भाई इस वीडियो में यही, अगर आपको कोई सवाल है तो कमेंट कर सकते हो इससे रिलेटेड, और अगर जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है वो ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जैसे ही छोटी मोटी अपडेट होती है हम वहाँ पे डालते रहते हैं, ठीक।